परिचाए मा, तुमने मेरी सुई देखी? ये अभी-अभी मेरे हाथ से गिर गई है और मैं उसे ढूंडनी पा रही मुझे इस कपड़े पर कढ़ाई पूरी करनी है हाँ, बेटी, इसे खोजने में मैं तुम्हारी मदद करूँगी आओ, हम एक चुम्बक ले लें और सुई को खोजें चुम्बक क्या होता है मा? सुई खोजने में वो हमारी मदद कैसे करेगा? बच्चो, इस पार्ट में हम चुम्बकों और उनके गुणों के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे चुम्बकिये और गएर चुम्बकिये पदार्थों की पहचान करना चुम्बकों के द्रुवों का वर्लन करना दिशाओं का पता लगाने में चुम्बकों की भूमिका की पहचान करना चुम्बकों के बीच आकर्शन और प्रतीकर्शन की गोंगी व्याख्या करना चुम्बकों का इतिहास बच्चो एक लोग प्रिये दंत कथा है जिससे हमें चुम्बकों की खोज का पता चलता है जो मैगनेस नामक एक यूनानी गडरिये से जुड़ी हुई है कथा है कि लगभग चार हजार वर्ष पहले उत्तरी यूनान मैगनेसिया नामक क्षित्र में मैगनेस अपनी भेडों को चरा रहा था कि अचानक उसकी चड़ी का धातू लगा सिरा एक बड़ी काली चट्टान से जिस पर वो बैठा हुआ था कसकर चिपक गया आकरशन के इस रोत का पता लगाने के लिए उसने वहां की धर्टी को खोदा जिसमें उसे एक प्राकृतिक चुम्ब की ये पदार्थ मैगनेटाइट मिला बात में इस चट्टान को मैगनेटाइट नाम दिया गया जो उसी के नाम मैगनेस पड़ था मैगनेटाइट एक प्राकृतिक चुम्बक है जिसमें लोहा होता है इसकी खोच के बाद के दिनों में इसे चुम्बक के रूप में जाना जाने लगा चुम्बक वो पदार्थ है जिसमें लोहे को आकरशित करने की शक्ति होती है चुम्बक क्रित्रिम रूप से भी बनाई जा सकती है तिंदू क्रित्रिम चुम्बक बनाने की विधी हाल ही की खोज है क्रित्रिम चुम्बक विभिन आकार प्रकार की होती है जैसे छड़ चुम्बक, नाल चुम्बक आदी पदार्थों के प्रकार आएए अब हम विभिन प्रकारों के पदार्थों को देखें चुम्बकों से आकर्शित होने वाले पदार्थ चुम्ब की ये पदार्थ कहलाते हैं जैसे पीच, नट, बोल्ट चुम्ब की ये पदार्थ हैं जो पदार्थ चुम्बक से आकरशित नहीं होते, उन्हें अचुम्ब की ये कहा जाता है, जैसे ओन, कपड़ा, हीटें अचुम्ब की ये पदार्थ हैं, आत्म मोलियांकन, चुम्ब की ये और अचुम्ब की ये पदार्थों को उठा कर उनके उप्युक्त बाक्सों में रख हैं, चुम्बक के ध्रुव, यदि आप किसी चुम्बक को चुम्ब की ये पदार्थों के उपर चलाएं, तो आप पाएंगे कि ये पदार्थ चुम्बक के खास हिस्सों की और ही आकरशित होते हैं, ये चुम्बक के दोसरे होते हैं, इन सुरों को चुम्बक के ध्रुव क रहा जाता है सही दिशाएं ग्यात करना किसी चुम्बक के ध्रुवों की जानकारी मिल जाने पर आप ध्रुवों के स्थान का पता लगाने में भी सक्षम हो जाएंगे। आईए देखें कि किसी चुम्बक के द्रूवों को चिन्नित करना क्यों जरूरी है। हम सभी जानते हैं कि दिशाएं क्यात करने के लिए हम दिशा सुचा की अंद्र यानि कमपास का उपयोग करते हैं। इस दिशा सुचा की अंद्र में एक सुई होती है जो सभी दिशाओं म पता लगाने में सहायता मिलती है इसलिए हमें किसी चुम्बक के ध्रुवों को चिन्नित करने की जरूरत पड़ती है अपना चुम्बक खुद बनाएं आईए अपना चुम्बक स्वैम बनाने की विधी पर विचार करें एक पेपर क्लिप लें एक मोटे और मजबूत चुम्बक का उप्योग करें क्लिप को चुम्बक पर एक ही दिशा में बार बार रगड़ें ये क्रिया पचास से सौ बार तक करें इसे तेजी से रगड़ें चुम्बक तयार हुआ या नहीं ये देखने के लिए एक कील को क्लिप के निकट लाएं यदि क्लिप कील को अपरी और ना खींचे तो रगड़ने की क्रिया कुछ देर तक और करें ध्यान रहे कि चुम्बक के धुरुव और उसे घिसने की दिशा बदलने ना पाए चुम्बक में बदलने के लिए स्पात की एक कटोरी या ब्लेट का इस्तिमाल भी किया जा सकता है आकर्शन और प्रतीकर्शन अब जबकि आप चुम्बक के ध्रुवों के बारे में जान चुके हैं तो आईए आकर्शन और प्रतीकर्शन की जानकारी भी प्राप्त कर लें। चुम्बकों में जब उत्तरी ध्रुव दक्षणी ध्रुव के संपर्क में आता है, तो दोनों एक दूसरे की ओर आकर्शित होते हैं। ये एक दूसरे को आकर्शित करने वाले ध्रुव विप्री ध्रुव होते हैं। वहीं जब एक चुम्बक इसका दक्षणी ध्रुव किसी दूसरे चुम्बक के दक्षणी ध्रुव के संपर्क में आता है, तो वे एक दूसरे की तरफ आकर्शित नहीं होते। ये एक दूसरे से दूर हटने वाले ध्रुव समान ध्रुव होते हैं। चुम्बकों के प्रती कुछ चेतावनियान। हम अब किसी चुम्बक के आकर्शन और प्रती कर्शन के गुणों को जान चुके हैं। चुम्बकों को सुरक्षित और चालू हालत में रखने के लिए इन दिशा निर्देशों का पालन करें। चुम्बकों को ना तो गर्म करें ना पीतें और ना ही किसी उंचा ही से गिराएं। ऐसा करने पर वे अपना गुण खो बैठेंगे। चड़ चुम्बकों के जोड़े के आसमान ध्रुवों को एक ही तरफ रखें। उन्हें अलग रखने के लिए लकडी का उप्योग करें। किसी नाल चुम्बक के ध्रुवों के बीच लोहे का एक टुकडा रखें। चुम्बक को कम्प्यूटर, मुबाइल फोन, टेलुज सेट और कॉम्पैक्ट डिस्क यानि सीडी से दूर रखा जाना चाहिए। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं। चुम्बक चुम्बक की ये पदार्थों को आकरशित करता है। चुम्बक के सिरे चुम्बक के ध्रुव कहलाते हैं। एक स्वातंतर चुम्बक हमेशा उत्तर दक्षन दिशा में रहता है। चुम्बक के सम आसमान्त्रुव एक दूसरे से दूर रहते हैं, जबकि आसमान्त्रुव एक दूसरे को आकर्शित करते हैं.